तो सबीका नमस्ते सबी को नमस्ते है इसमें हम अभिएस दो कर रहे है जिसमें हम अपने द्वारा चरीर को देखента क शरीर पर ध्यान दे रहे हैं शरीर में हो रह голा हुँ संवेरनावंद पर ध्यान जा रहे है हमारा हमारा शरीर के साथ क्या आदान प्रदान है उस पर ध्यान जा रहा है और हम कैसे बाहर की जो भी भटनाएं है उनको हम कैसे अपने अंदर उनका मिल्यांकन करते है कैसे हम किसी निर्ने पर पहुँचते है शरीर के माध्यम द्वारा जो भी बाहर से हम सुचना लेते हैं वो शरीर के माध्यम से ही लेते हैं तो ये पूरे प्रोसेस को समझना बहुत आवशक है और यही काम हम लोग कर रहे हैं भ्यास एक में हमने अपने अंदर क्या चल रहा है उस पर ध्यान दिया और उसके तहट हमारी सहथ सीकृती क्या है हमारा भावविचार उसके लाइन में चल रहा है के नहीं हमारे संस्कार उसके तहट बन गए है के नहीं उस पर हमारा ध्यान गया और अब वो काम करते हुए हम शरीर पर भी ध्यान दे रहे हैं और बाहर की जो घटनाएं हैं, उनको हम कैसे देखते हैं, वो पूरे प्रोसेस को हम समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो अभ्यास 2 में देखें तो स्टेप एक से चार हम थोड़ा थोड़ा तोड़ तोड़ के देख रहे थे। स्टेप एक में हमने देखा कि मैं हूँ मुझे दिखता है मैं हूँ क्योंकि मैं अपने अंदर चल रही क्रियाओं को पढ़ पाता है तो मुझे दिखता है कि हाँ मैं हूँ मुझे ये भी दिखता है कि शरीर है कैसे पता चलता है कि शरीर है क्योंकि शरीर में कुछ समवेदनाएं उठ रही है मैं जब उन समवेदनाओं को पढ़ती हूँ तो मुझे मालूम होता है कि शरीर है वरना तो अक्सर मैं अपने में व्यस्त रहती हूँ तो मुझे ये मालूम ही नहीं होता कि शरीर है शरीर है इसका पता मुझे केवल और केवल शरीर में उठरी सम्वेदनाओं से उनको पढ़ने से मेरा ध्यान उस पर जाता है यह हमने बात करी स्टेप बन में स्टेप दो में हमने देखा कि मेरे और शरीर के बीच में जो भी आदान प्रदान हो रहा है यह सिरफ सूचनाओं का हो रहा है इसमें कुछ भौतिक रसाइनिक ट्रांसफर हो रहा है ऐसा नहीं है सिरफ सूचना है मैंने कुछ संकेत दिया शरीर को वो एक सूचना है मैंने कोई सम्वेदना पढ़ी शरीर से वो एक सूचना है और इसी स्टेप में ये भी ध्यान जाता है जो कि हमने तीसरे स्टेप में बात कही है तो ये एक, दो, तीन, मतलब एक सीक्वेंस में चल रहे हैं जो कि बहुत नाच्रली दिखाई देगा तो तीसरे स्टेप में हम ये बात कर रहे थे कि ये जो आदान प्रदान है इसका निर्नाय तो मैं ही ले रहे हूँ संकेत मैं देती हूँ शरीर फॉलो करता है समवेदनाय बहुत सी उठ रही है मैं ध्यान देती हूँ किसी समवेदना को निर्नय मेरा होता है उसके तहट मैं अपने अंदर कुछ भावचार बनाती हूँ, कुछ अर्थ देती हूँ और उसके तहट मैं शरीर को संकेत देती हूँ यह पूरे प्रोसेस में दिखेगा कि मैं ही निर्नय लेती हूँ शरीर तो केवल मेरा एक माध्यम है जिससे के मैं बाहर की दुनिया से क्या मुझे करना है वो तेह करती हूँ बाहर से कुछ सूचना लेनी है वो कैसे करना है वो तेह करती हूँ पर बाहर से भी बहुत कुछ चल रहा है मेरा ध्यान किस पर जाता है वो मैं तय करती हूं तो निर्ने में मैं ही दिर्ष्टा हूं, देखने वाली मैं ही करता हूं निर्ने लेने वाली तो in that sense करने वाली और मैं ही भोगता हूं जो भी सुख दुख हो रहा है वो मेरे अंदर हो रहा है मैं सुखी दुखी होती हूं शरीर में तो घटनाएं होती है भाविचार तो मेरे अंदर है शरीर में तो सिरफ समवेदनाएं उठ रही हैं sensations उनसे सुखी दुखी तो मैं होती हूं ये बात हम step 3 में कह रहे थे step 4 में हम ये देखने का प्रयास कर रहे थे कि शरीर में कुछ हो रहा है मैं शरीर से भिन एक एकाई हूँ ये देखने का मतलब यही है कि हम शरीर में हो रहे ही घटनाओं से प्रभावित होने को बाद ये नहीं है मैं शरीर से भिन एक एकाई हूँ शरीर में कुछ चल रहा है अगर मैं अपने में स्थिर हूँ तो मैं शरीर में हो रहे ही घटनाओं का ठीक ठीक आंकलन करके मुल्यांकन करके निर्ने लेके कुछ कर पाते हूँ तो ये चार स्टेप्स अगर हम थोड़ा अच्छे से करते हैं तो स्टेप फाइव में हमको इजी हो जाता है क्योंकि इन स्टेप चार की बेसिस पर हमने स्टेप फाइव में क्या बात कही जो बाहर से हमारा इंटराक्शन है शरीर के माध्यम से उसका पूरा प्रोसेस हमने देखा तो हमने का शरीर में बहुत सी सम्वेदनाएं उठ रही हैं ये सम्वेदनाएं अलग-अलग जगा से उठ रही हैं इनका स्ट्रोथ ओरिजिन अलग-अलग है सोर्स अलग-अलग है दो हमने देखा बाहर से हैं मतलब बाहर किसी मनुष्य के साथ हम जब व्यवहार में एक दूसरे के साथ कुछ चलता है वो जैसे किसी ने कुछ कहा तो वो ध्वनी मेरे शरीर के कानों तक आई उससे कुछ सम्वेदना उठी और मैंने उस पर ध्यान दिया यह एक हो सकता है इसी तरह बाहर अभी कोई मनुष्य नहीं है लेकिन कोई परिस्तिती है कोई घटना घटरी है कुछ मौसम से रिलेटेड है या प्रकृति में कुछ है फूल है उसकी गंद आ रही है जो भी है उससे कुछ सम्वेदना उठ रही है उस पर मेरा ध्यान जाता है यह दो चीजें बाहर से जो हो रही है उनसे जो सम्वेदना उठती है उस पर मेरा ध्यान जा रहा है फिर एक और सोर्स यह है कि मेरे शरीर के अंदर ही कुछ चल रहा है बहुत सी घटनाएं घट रही हैं, शरीर में भी बहुत सारे प्रोसेसेश चल रहे हैं उसके तहद कुछ समवेदनाएं उठ रही है मैं उनको भी पड़ पाता हूँ और इसको भी जब हमने किया तो हमने देखा कि समवेदनाएं तो बहुत सारी हो सकती है हम कुछ गिनी चुनी सम्वेदनाओं को स्पेशली जब वो थोड़ी स्टूल हो जाती है तब हमारा ध्यान उन पर जाता है लेकिन अगर हम ध्यान देंगे तो इन से सूक्ष में भी बहुत सारी सम्वेदनाओं जो चल रही हैं धीरे धीरे अगर हम उस पर ध्यान दें तो दिखेगा कि वो भी हम पढ़ पाते हैं निर्नय है क्या चीज मुझे महत्वपून लगती है मैं उस समय उसको पढ़ लेती है और आखिर में चार चार चौत्वा जो स्ट्रोथ था चार स्ट्रोथ की बात हुई थी चौत्वा जो था वो ये था कि हमारे अंदर कुछ चल रहा है मैं में चैतन्य में मेरे अंदर कुछ चल रहा है उसका भी प्रभाव शरीर पर पढ़ रहा है और उससे कुछ समवेदना उट रही है उसको भी पढ़ पाते हैं जैसे कि बात हुई थी हम अगर उससे में आ गए बहुत विरोध में आ गए तो कभी कभी हमारा ध्यान इस पर जा सकता है कि गर्मी हो रही है पसीना आ रहा है या दिल की धड़कन बहुत बढ़ गई या हाथों में कम-कम पी आ गई इस टाइप का तब हमारा ध्यान जाता है कि ये कैसे हो रहा है तो दिखता है कि मेरे अंदर कुछ चल रहा था उसके कारण शरीर पर समवेदना उठी और मैं उसको भी पढ़ पाती है तो ये हम step 5 में ये जो पहले 4 steps में हमने देखा उसी को हम अब पूरा assimilate करके एक साथ जोड़ कर देख रहे हैं कि ये step 5 में ऐसा process होता है बाहर से कुछ हुआ या शरीर में कुछ हुआ या मेरे अंदर कुछ चला, इन सब जगाओं से शरीर में कुछ समवेदना उठी, उस पर मेरा ध्यान गया, क्यों ध्यान गया? क्योंकि मैंने उसको महत्पून वाना था मैंने निर्ने पूरवक उस समवेदना को पढ़ा अब अगर मैं सजग हूँ तो मुझे दिखेगा कि मेरा निर्ने मैं सजग नहीं हूँ तो ऐसे लगेगा आटोमाटिकली हो गया मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी लेकिन ध्यान दें तो यह सब में मेरी चॉइस है मैं निर्ने कर रहे हूँ वो दिखे तो मैंने निर्ने पूरवक उसको पढ़ा उपढ़ कि मैंने उसको कुछ अर्थ दिया तो मैंने समवेदना को निर्ने पूरवक पढ़ा और मैंने उसको कुछ अर्थ दिया यह जो अर्थ हम दे रहे हैं हमने हर एकाई के बारे में कुछ न कुछ माना हुआ है अपने बारे में भी, दूसरे के बारे में भी, प्रक्रती के बारे में भी देखेंगे तो बहुत कुछ माना हुआ है वो क्या माना है सही में ऐसा है या नहीं अक्सर हमें उस पर कभी ध्यान नहीं दिया तो जो भी हमने माना है उसके तहद हम अर्थ दे देते हैं कुछ अगर हमने जो माना है वो सही के अर्थ में है यानि कि जैसी चीजें हैं उसी के अधार पर है तो तो हमारा मानना सही हो गया और जब ऐसा है तो हमें दिखेगा कि हम बाहर कुछ भी चल रहा हो उससे हम प्रभावेत नहीं होते हम क्योंकि हमारा अर्थ सही है हमारा भाव विचार भी सही बना रहता है हम आराम में रहते हैं, सुखी रहते हैं और सुखी होते हुए जिम्मेदारी से पेश आते हैं अपने अंदर पहले तो जिम्मेदारी दिखती है जो अर्थ दिया उसके बेसिस पर हम आराम में रहते हुए दूसरे का आंकलन दूसरे का मुल्यांकन वो सब चलता है हमारे अंदर कुछ निश्कर्ष बनाते हैं और आव आविशक्ता लगी तो शरीर को कुछ संकेत देते हैं और इसको बाहर व्यक्त करते हैं इधर वे सुखी दुखी तो हम अंदर पहले ही हो गए और इन दिस केस सुखी हो गए और फिर हमने आविशक्ता लगी तो बाहर संकेत दिया वरना तो हम अपने अंदर ही आराम में बन अब अगर हमने जो भी माना है वो कुछ और मान लिया सही में वैसा है नहीं क्योंकि अगर हम जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे देखेंगे जो हमने अभ्यास एक में भी बात करी थी तो पूरा जो अस्तित्व है उसका जो पैटन है वो सम्बंद का विवस्था का सेहन अस्तित्व का है हमारा मानना इसके अर्थ में है तो हम आराम में बने रहे हैं हमारा मानना इस से कुछ अलग है तो हमें दूसरे के उपर शंका होती है doubt होता है, suspicion होता है यह कहीं मेरे को ऐसा तो नहीं कर देंगे या कभी भी कुछ भी हो जाता है शरीर में भी कभी भी कुछ भी detect हो जाएगा तो फिर हम घबराते हैं तो हमारा मानना कुछ इन से अलग है तो फिर हम जो भी घटना हो रही है, जो भी हम समवेदना पढ़ रहे हैं उससे हम प्रभावित हो जाते हैं और अपना भाव विचार जो भी हमने अर्थ दिया उसके बेसिस पर बना लेते हैं तो हम सुखी भी हो सकते हैं, दुखी भी हो सकते हैं डिपेंड करता है हमने क्या भाव बनाया, डिपेंड करता हमने क्या अर्थ दिया उस समय. और अक्सर होगा कि हम क्यूंके प्रभावित हो गए, तो हमने अपने अंदर सही भाव नहीं रखा, और हम वहारा भाव बिगड़ा, हम प्रतिक्रिया में बहते गए, दुखी होते रहे और फिर अवशक्ता अनुसार अगें हमने शरीर को कुछ संकेत किया अगर अवशक्ता लगी तो उसको बाहर व्यक्त किया नहीं भी किया तो अपने अंदर तो दुखी होई गए तो ये पूरा प्रोसेस में हर स्टेप में मेरी चॉइस है मेरा निर्ने है इसकी बात होई थी फिर आए हम स्टेप सिक्स में स्टेप सिक्स भी देखें तो इसी का एक एक स्टेंशन है इसमर भी वही बाते हुई कि ये चार स्थ्रोथ हैं समवेदनाओं के मैं समवेदना को पढ़ता हूँ संसकार के साथ जोड़कर समवेदना को अर्थ देता हूँ क्या अर्थ देता हूँ वो डिपेंड करेगा कि मैंने क्या माना है मेरा संसकार समझ के आधार पर है या नहीं है उसी से तै होगा मेरा भाव क्या बनेगा उसी से तै होगा मैं सुखी होंगा या दुखी होंगा अपने अंदर मेरे अंदर जिम्मेदारी का भाव आएगा या प्रतिक्रिया चलेगी और फिर जब आविशक्ता लगी तो मैंने उसको बाहर व्यक्ट किया अगें ये पूरे प्रोसेस में तो मेरी ही चॉइस है इसमें अब हम देख रहे थे कि ये क्यों हो रहा है ये तो सही है कि मेरा मानना सही नहीं है तब प्राब्लम आती है इतना तो हमें दिखा तो संसकार बहुत आविशक है ये बात हमने स्टेप फाइव में ही कर ली थी तो हमें संसकार को भी देखना ज़रूरी है step 6 में हम ये देख रहे थे कि इस पूरे process में क्या हो रहा है कि हम जब अपने अंदर सुखी है तब हम बाहर से प्रभावित नहीं होते लेकिन जब जब मेरे अंदर भाव सही नहीं है तब ही हम बाहर से सुख पाने का प्रयास करते हैं तो मेरे अंदर भाव स्तिर नहीं है तो फिर मैं ही बाहर से जा जाके सुख पाने का प्रयास करते हूं और जब मुझे वो जो भी में जिसका प्रयास कर रही हूं जैसे कि कोई मुझे जो समवेदना अच्छी लगती है उसके लिए मेरे को एक तरह से जो अटाच्मेंट हो जाता है और मेरा सुख भी मैं उसको continue नहीं कर पाती वो शनिक ही रह जाता है तो इसलिए मुझे बार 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 वो समवेदना से आकर्शन होता है तो अंदर ये अंदर तो प्रतिक्रिया बार बार चलेगी ऐसा है तो एक तो शनिक सुख हुआ उसको अगर सुख कहना चाहे तो या आवेश्ट की स्थिति और उसके साथ साथ अपने अंदर भी ये जो excitement है जैसे हम वो pendulum की बात कर रहे थे pendulum को एक तरफ खीशते हैं तो वो धीरे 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 दूसरी तरफ भी जाता ही है इसलिए शायद पुराने टाइम में लोग कहते थे बहुत ज्यादा मल थासो फिर रोना पड़ेगा क्योंकि जब हम नीचे की क्रियाओं में रह रहे होते हैं जब नीचे की क्रियाओं में हमारा ध्यान पूरा टाइम रहता है तो हम इसी में लगे रहते हैं राग और द्वेश जो चीज अच्छी लगी उसको बनाए रहने का प्रयास करते हैं जो चीज अच्छी नहीं लगी उससे कट लेते हैं उससे दूर रहने का प्रयास करते हैं तो ये आवेश्ट की स्थिती हुई, ये राग और द्वेश्ट इसमें फस जाते हैं. ये सभी प्रतिक्रिया है. तो ये बात हम कर रहे थे, स्टेप सिक्स ए में, कि जब हम हमारे अंदर जो भी हमने माना है, जो भी अर्थ दिया है, वो अस्तित्व के लाइन में नहीं है. तो फिर कोई भी अलग-अलग परिस्थितियां आती हैं हमारे सामने, अलग-अलग मनुष्य आते हैं हमारे सामने, हम प्रभावित हो जाते हैं, और प्रभाव में फिर हम निर्ने ले ले लेते हैं, जो कि अक्सर सही नहीं होता, उसके कारण हम प्रतिक्रिया में हो जाते है और फिर कभी-कभी उसको व्यक्त करते हैं, जब भी भी लगता है, व्यक्त करने की ज़रत है। फिर हमने step 6 B में ये देखा, कि क्या होता है जब हम सही अर्थ देते हैं। जैसा अस्तित्व है, वैसा समझ कर हम जब सही अर्थ देते हैं, तो हमारा निर्ने अब समझ पर आधारित है। तो जैसे ही हमारा निर्ने समझ पर आधारित हुआ, हमको दिखा के ऐसा ही है अस्तित्व, अस्तित्व में संबंध ही है, विवस्ता ही है, सहस्तित्व ही है, तो वही अर्थ से हम शुरुआत करते हैं बाहर की परिस्तिती कैसी भी हो, हमारे अंदर हम आराम में बने रहते हैं, वही अर्थ दे के हम शुरुआत करते हैं हमारा अर्थ सही हुआ, हम अपने अंदर आराम में बने रहे, तो हमें बाहर से सुख पाने की आवशक्ता नहीं रहती, क्योंकि हमारे अंदर तो सुख बना ही हुआ है, अब जो हमें दिखता है, तो हम अपने अंदर संबंद का भाव देखते हैं, विवस्ता का भाव, सहस्तित्व का भाव, और उसके तहट हम दूसरे का सही सही आंकलन कर पाते हैं, क्योंकि हम सुख हैं, आराम में बने हुए हैं, हम दूसरे के गलत विवहार से या बाहर की परिस्तिती से प्रभावित न प्रियांकन करके अपना निर्ने रेते हैं कि हमें क्या करना है अब पूरा फोकस दूसरा क्यों ऐसा कर रहा है क्या कर रहा है वहां से शिफ्ट होके इस पर आ जाता है कि मेरा क्या रोल है मेरी क्या जिम्मेदारी बनती है उस पर आ जाता है और फिर उसके तहत हम तह करते हैं क हम जिम्मेदारी पूरवक्त दूसरे के साथ पेश आते हैं, ये बात हुए थी step 6b में, इसी के तहट हमने ये जो कल का ग्रह कारे था, वो दिया था, तो पूरे दिन हमने देखना था कि विभिन परिस्तितियों में हमारे अंदर क्या चल रहा है, हमारा क्या उस पर ध्यान गया, कि हमारे अंदर प्रतिक्रिया हो रही है, या जिम्मदारी का भाव है, ये भी ध्यान गया, कि कभी-कभी हम इसको व्यक्त करते हैं, वरना बहुत बार तो अपने अंदर ही चलता रहता है, और हम बाहर जो करना है उसको दबा देते हैं, हम कहते हैं, हमने कंट्रोल कर दिया वो तो अच्छा है कि बाहर हमारा जो हमारे अंदर अगर प्रतिक्रिया चल रही थी अगर हम उसको बाहर भी व्यक्ष कर देते तो और गडबर होती बाहर सिचुएशन और धराब हो जाती तो वो तो अच्छा हुआ कि हमने बाहर नहीं व्यक्ष किया लेकिन अपने अंदर अगर प्रतिक्रिया चल रही थी तो हम तो दुखी होई गए तो रियाक्षन तो वैसे भी होई रहा था मेरे अंदर मैं उससे दुखी भी हुई वेकिन बाह बाहर को तो यह लंबे समय नहीं चल पाता क्योंकि आप लोग ने बहुत बाद शेयर भी किया कि हमने कुछ कहा या किसी ने कुछ कहा हमारे अंदर कुछ चला हमने फिर ना देखा कि हम यह नहीं कहना है लेकिन फिर भी हमने कह दिया या हमने मुझ को तो कंट्रोल कर लिया लेकिन हमारे अंदर तो भाव बिगड़ गया इस टाइप का तो वह भी दिखेगा वह ठीक है जैसे जैसे हमारा ध्यान उस पर जाएगा तो और अच्छे से हम इसको कर पाएंगे तो कल के होमवक में उधारन के लिए कुछ बातें कहीं थी कि ध्यान दें जैसे आपने किसी चुए या कौक रोच या छिपकली को देखा उसके संपर्च में आए तो क्या हुआ अपने अंदर कुछ चला क्या चला कोई दुरगंद आ रही है मेरे अंदर क्या चला बाहर कुछ किया पहले तो मेरे अंदर क्या चला फिर बाहर मैंने क्या किया आपका बेटा या बेटी परिवार का कोई भी सदसे बाहर चाता है और अपेक्षित समय पर घर नहीं लौटता क्या चलता है हमारे अंदर इस टाइप की चीज़ हैं तो उद्धारन बहुत से हो सकते हैं हमारे डे टो डे लाइफ में आप लोगे भी बहुत उद्धारन नहीं होंगे आपको भी दिखा होगा कि बहुत सी ऐसे इंस्टेंसे होते हैं जब हम आराम में नहीं होते अगर आप शेयर करना चाहें इसमें आपके observation तो अच्छा रहेगा सबकी सायता होगी अपने अंदर ध्यान देने की प्रक्रिया में जी दिदी नमस्ते नमस्ते दिदी आज अच्छा मोसम है बाहर का भी और साथ में मेरी श्रीमती जी जोती जी कुछ बोल रही है वह प्लीज उसको थोड़ा हेड़ेक कर बुलिए जी दिदी नमस्ते जोड़ से बुलिए जादा सोचने से तो होता नहीं जादा सोचने से तो होता नहीं वह भी हो सकता है बहुत से कारण हो सकते हैं सिर्दर्द के लेकिन उससे हम प्रभावित हो रहे हैं या हम को देख के उसको सही करने के बारे में सोच रहे हैं उसके लिए कुछ कर रहे हैं हम पानी इनफ नहीं पिया उससे भी सिर्दुख सकता है हम ज्यादा सोच रहे हैं उससे भी सिर्दु तो हम जो सोच रहे हैं उससे हम मतलब हमारा भाव से ही नहीं है तब ही सरदर दोगा अगर हम आराम में हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मतलब मैं जो एक्स्टोर कर रहा था कल से वो भी मेरे साथ है और वो शी लाइक डिस्टेप नंबर 6 A & B तो वो बुल रही कि मेरे अंदर जो हो रहे तो मैं बार-बार वही जैसे आप बताते कि आप भी जूर जाए तो धीरे-धीरे वो भी अभी पूरा उससे सुना हिंदी श अच्छा लग रहा है कि बारी परिस्टिती से अपने उपर जो प्रभा होता है वो उसे भी थोड़ा-थोड़ा अभी मैसुस हो रहा है और शी ऑलसो वेल भी इंप्रूइंग जी डिदी थैंक यू आज मेरे तरफ से इतनाई नमस्ते बात करते हैं कि अगर पूरा परिवा थे नमस्ते आपको यह तो यह तो यह तो है कि पहली उसमें तो नजर में भाहे का भाव मैं अपने में देखती हूं कुछ जान्वर के प्रति जैसे चुपकली हैं से मनने ये बना रखिये कॉक्रोच, मैंड़क, इन सब को देखके कोई भाय मुझे नहीं होता, लेकिन चुवा इन सब को देखके, लेकिन चुपकली को देखके जो, बतलब ऐसे भाय होता है, लेकिन फिर उसके लिए निर्ने लेती हूं कि वही इसको, जो है कपड़े से पकड़के, किसी, उनको स्ट कर रही है, तो फिर मेरा विरोध कभाव उस चुपकली के प्रती हट गया है, वो बिल्कुल वही रूम में मुझे पता है किस जगे पर रहती है, अब मैं चाहूं तो उसको पकड़बा भी सकते हूं, लेकिन जब मेर को ही पता चला, कि यह तो मेरे सही हो कर रही है, यह तो म मेरा बदला तो विरोध भी बदल गया, उसके साथ मैं विरोध कभावब नहीं है, और बाकी दीदी वो है कि हाँ, दूसरा अपने मुझे बताया है, जैसे बताया कि हमारा बच्चा टाइम से नहीं आ रहा है हो, तो बच्चा मेरा डिफेंस में है, तो मैं उसको लेकि कई भाह होता है, जब कोई ख़ब सुन ली भी ऐसा शाहिद हो गया या ऐसा हो गया, जब वो सुनती हूं तो मेरा बदल जाता है, और नहीं हो सुनती हूं तो मुझे लगता है, नहीं हो सही है, अपना सही कर रहा है, उसको यह काम करना है, बड़ी अच्छा है, लेकिन जैसे ना भै क्यों हो रहा है दीरे दीरे वो संसकार भी दिखे ना हमने क्या माना हुआ है उसके पीछे ना क्या था जिससे के हमने कुछ ऐसा अर्थ दिया के कुछ ना हमारा बाव बिगड़ गया वो भी ध्यान जाएगा बहुत अजी थैंक यू नमस्ते दी सभी को मेरी आवाज पर्सटेंट दिमांग में चलता रहता है तो अब्जर्वेशन की प्रक्रिया लगातार मेरे अंदर चल रही थी तो इन दिनों मैंने ये देखा कि पहले जब मैं PSD के काम को लेके मैं परिशान हुई कुछ रात मैं जगी और जगने से ज़्यादा क्योंकि मैं परिशान हुई थी मांण से क्रूप से तो देरे-देरे उसका मेरे शरीर पे adverse effect आया जो मैंने देखा कि जब हम परिशान होते तो उसका भी शरीर पे सिधा असर आता है जैसे सरदर्द होने लगा मुझे माइग्रेन जो बिलकुल कई महिनों से नहीं हो रहा था जब से मैं इसमें UHV में आयू वो एकदम से start हुआ दो दिन इन उसने परिशान किया और dizziness सी रही, भूब भी कम लगी तो इस तरह से सार UHV के शेरिंग में जो मेरे साथ ये घटना गटी कि मैं अपनी गाइट के केविन में गई तो इनके केविन में एकदम से बहुत बुरी से स्मेल मुझे आई मुझे लगा कि मैं ना जाओं लेकिन फिर मुझे मैंने ये सोचा कि ये स्मेल कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, इ लेकिन मुझे उस स्मेल का ध्यान ही ने गया, मतलब फिर दुबारा मुझे वो स्मेल आई ही ने, उस रूम में मैं भी एक घंटे बैटी रही तो ये मेरे लिए बहुत ही मतलब अच्छा वो लगा, और जैसे जो भाव वाली बात है, तो मैंने देखा कि जैसे प्रिजी के ह भाव खराब नहीं था, और मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे जो भी प्रॉब्लम रही हो, लेकिन वहाँ पर मुझे प्रोफेशनली जैस करने बैटे हैं, अगर मैं उनके जगे होती, तो मैं भी यही यही चीज खुद को बोलती, तो वो लोग मुझे बिल्कुल भी उनके यह कोई विरोध का भाव नहीं आया, और मुझे काफी सर्प्राइजिंगली वहाँ उन्होंने जो भी बोला, बाहर निकल कि उन्होंने काफी पॉलाइटली मुझे यह बोला कि देखो आप अपना काम अब इस धंग से प्लान करो कि जल्दी से जल्दी वाइंड अप हो जा लेकिन इधर एक-दो प्रेजेंटेशन से, पिसले में तो कम था, इस बार जादा हुआ कि उन्हों लोगों ने काफी बोला मुझे, बट क्योंकि मेरे अंदर विरोध नहीं बना, तो मुझे ऐसा लगा, कि सामने से उतना प्रभाव आया नहीं, बाद में उन्होंने काफी स समझाने के मोड ने मुझे समझाया भी, तो ये मेरे दीदी दो दिन अब्जर्वेशन रहे इस दौरान, हाला कि मैं जुड नहीं पाई थी डेली मर्निंग मिटिंग से, बट ये अब्जर्वेशन के प्रिक्रिया मैंने जारी रखी थी, स्वेम में, जी दीदी, बस इतना स ने म हैं जाता है, जैसे मेरे बच्चे हैं चोटे बच्चे हैं, तो अगर वह खेल ले जाते हैं, तो सबसे पहले दिमाग में आए जाता है कि कहीं इन इनको चोटना लगी, आई ऐसा नहोंटा है तो इस भाव के पीचे संस्कार क्या मुझे किस तरह देखे हैं उसकी, ये तो थोड़ा और अच्छे से देखिए अपने अंदर जैसे धीरे धीरे दिखेगा अभी आप टेंथ बैच के हैं न मैं मैंने फर्स टाइम विजवन के अच्छे बने लिए तो बहुत अच्छा है कि अगर आप इतना जल्दी अपना भाव पकड़ पा रहे हैं यह देख पा रहते हैं वो क्या माना है वो देखना होगा जैसे के हम एक तो होता है कि हम लगता है कि बच्चा छोटा है कहीं गिरना जाए तो हमें उसको थोड़ी उसकी साहता करनी पड़ेगी कुछ ऐसा हो सकता है लेकिन अगर हम उस भाव से विचलित हो रहे हैं और ये बार-बार काफी समय के लिए हो रहा है तो हमें दिखेगा कि हम ना बहुत जादा जो राग और द्वेश्ट की बात हो रही थी ना हम अपने बच्चे के लिए कुछ मान लेते हैं वो क्यूं मान लेते हैं हमारा जुडाव बच्चे के साथ ऐसा है कि हम शरीर को अधसा महतों दे रहे हैं जैसे कि अगर मैंने अपने को शरीर माना है तो मैं दूसरे को भी शरीर मानता हूं और मेरे family members के साथ जो संबन्ध है उसको मैं एक तरह से देखता हूँ और बाहर के family से थोड़ा हटके हैं उनको मैं दूसरे तरह से देखता हूँ तो ये इसमें time लगेगा क्योंकि ये तो सभी हम सब के साथ ये जो है बहुत गहरे संसकार से हम start करते हैं कि मैं शरीर हूँ तो समय लग सकता है लेकिन इसको अपने अंदर देखें कि मैं भी मैं एक अलग एकाई हूँ शरीर एक अलग एकाई है इसी तरह मेरे बच्चा भी शरीर एक अलग एकाई है शरीर एक अलग एकाई है इसको ध्यान में रखते हुए देखेंगे तो थोड़ा उससे clarity बनेगी Of course, ऐसा नहीं है कि हम बच्चे को छोड़ी देंगे कि ठीक है वो तो हमारा उससे attachment नहीं है तो हमने इग्नोर ही कर दिया, ऐसा भी नहीं हम ध्यान देंगे, उसकी साहता करेंगे अभी वो छोटा है, उसको कुछ guidance की जरुवत है, वो जरूर करेंगे लेकिन अपने अंदर विचलित हुए बिना तो वो स्थिती धीरे-धीरे होगी, आगे बढ़ेगी बट इसमें कुछ समय लग सकता है, आप अपने अंदर काम करते रहें कि कहें? जो मेरी अपनी एक observation है, मैं इस तरह से स्टार्ट क्यों करता हूं किसी भी situation में, वो इसलिए भी मुझे अपने अंदर देखने में मुझे यह लगता है कि मेरे फादर काफू के मार रहे, कम से कम ब्रस्पल्रा अलोग पिड्नी के पेशेंट हैं और काफी स्ट्रेस्ट कूल सिच्वेशन रही हॉस्पिटल में जाना ही सबक्रना, वो सिच्वेशन होते होते ही यह वो सहस्थार बन गया है इस तरह के जहां कि कही सिच्वेशन होती है तो पहले मैं तो दीरे दीरे जब हमारा ध्यान जाएगा कि अस्तित्व में चीजें कुछ किसी ढंग से चल रही हैं कभी भी कुछ भी ऐसे ही नहीं हो जाता है तो हमें दिखेगा कि हमारे में भी वो उसका एक ग्लिम्प्स है सहत स्विकृति के तहर्द तो हमारा जब ध्यान अपनी सहत स्विकृति के तरफ जाएगा तो हमें दिखेगा कि हमारे अनदर उरड़ी यह सहत स्विकृति है संबंद के लिए व्यवस्था के लिए सहत्तित्व के लिए तो धीरे दीरे उस पर ध्यान जाएगा तो हमारे जो ऐसा लगता है कुछ भी कभी हो जाइगा تو चीजे हितन्य व्यवस्तित भी नहीं है, हर एकाई में एक तरह की व्यवस्ता बनी ही हुई है, कभी भी कुछ भी घट जाता है, ऐसा नहीं है, तो हम धीरे धीरे हमारा उस पर उससे आश्वस्ति होगी, तो धीरे धीरे ये हटेगा, जो हमने गलत संसकार बना लिया, बट वो टाइम लग सक ही जट भी किया, पड़ उस पर ध्न دेते हैं, होगा, भर्ख, झा वट भी घट, नमस्ते, सभी को नमस्ते, दो ब्सक्राइशन्स शेर करनी हैं, मेरी आवाज आराओ नहीं है, या आराइगा, आराओ दो ब्सक्राइशन सखेशन्स शेर करनी थी, तो जो लोगों से यूमन वहाँ तो मुझे लगता है बहुत जादा हद तक मैं अपना बिहेवियर बट वन इट कमस टू यूमिडिटी जैसे अभी बहुत जादा यूमिड एंवियरमेंट है थोड़ा सा भी यूमिडिटी होते ही जो मेरे आसपास वाले लोग है वो तो बहुत ही आराम में रहते हैं लेकिन मैं इतनी जादा विचलित हो जाती हूँ कि उसके बाद ना तो खा सकती हूँ ना पी सकती हूँ ना कोई आजू-बाजू कुछ कह रहा है तो सुन भी नहीं पाती हूँ उनकी बात तो पहले तो मुझे लगा था कि यह ऐसी प्रॉब्लम है विच केनोट भी सॉल्ड और अभी आप अल्मूस्ट हर प्रॉब्लम का एक-एक सॉलिशन आपके पास है तो मुझे लग रहा है शायद इसका भी कुछ तो भी हो सकता है एक तो ये बात दूसरा जो आपने कहा कि घर से बच्चे जब लेट आएं तो जो गए है एकस्पेक्टे टाइम पर वापस नहीं आएं तो तो यूजली मेरी डॉटर लाइबरेरी जाती है रात को टेन, टेन ओक्लॉक उसको बोला है कि टेन ओक्लॉक तक घर आ जो 10, 10.30, 11, 11.10 अपने मन में ऐसा मैंने कैलकुलेट कर लिया कि भई अल्रेडी मैंने तुझे एक सवा घंटे का लीवे स्पेस दे दिया तब भी कुछ नहीं बोला उसको तो नहीं कहा लेकिन अपने मन में कैलकुलेट करती रही कि 11 बच गए सवा 11 बच गए 11.15 पे जब फोन बात करूँगी अभी रात को चालू हो गई तो बहुत मुश्किल होगा फिर दूसरे बच्चों को जो उसके आसपास वाले कि सब को एक एकर के फोन लगाया हो और फिर वो आ पाई और मैंने रात को वो आई तो कहती है कि क्या हुआ? मैं पढ़ी तो रही थी. मैंने का तुपसे तो मैं सुबह बात करूँगी. मुझे लगा अभी मैं कुछ भी कहूँगी तो I will not be able to put my words in a subtle manner. बस फिर मैं उसको बहुत देर तो कॉब्सर्व करती रही अपने आपको. अप अपनों में भी प्रोसेस तो सेम ही है. है ना? देखिए हम हमारा जब भाव बिगड़ता है तो हम अपने अंदर विचलित हो जाते हैं फिर चाहे हम बाहर दिखाएं या नहीं दिखाएं. जैसे आपने का ना तुझसे तो मैं कल बात करूंगी. अब हमारे अंदर क्या अगले को ट्रांसफर तो होई रहा है बहुत एजिली. ठीक बात है. उसमें मैं इतनी जादा विचलित हो जाती हूं कि ना मैं सीधी खड़ी रह पाती हूं, वेडिंग्स वगएरा मैं जाना तो बहुत दूर का काम है. अभी हैं भी तो ड्रेस अप होके या चोटा मोटा मे होते ही लाइक चली जाती है तो सामने कोई खड़ा हो फिर कुछ भी बोल रहा है तो वो तानों के अंदर भी नहीं पड़ता और मतलब उस समवेदना के आगे दूसरी कोई भी समवेदना सुनी नहीं जाती या पड़ी नहीं पाती. देखे एक तो हुआ कि समवेदना से हम प्रभावित हो गए फिर इसको देखेंगे कि हमने उसको क्या अर्थ दिया है कि हम इतना प्रभावित हो जा रहे हैं उससे कि समवेदना अनुकूल नहीं है तो हमारा इतना बुरा हाल हो कि हमें कुछ भी सूज नहीं रहा इस टाइप का तो हमने कुछ अर्थ लिया है वो भी दिखेगा फिर देखने जाएं तो भई मौसम तो बदलता रहेगा मौसम अपने हिसाब से चल रहा है अगर मैं उसको समझ लोंगी कि मौसम तो बदलेगा ही मौसम तो चेंज होता रहे तो मेरे अंदर वही मौसम का इतना प्रभाव मौझे नहीं दिखेगा बात अपने अंदर की ही है दोनों केसेज में इवन बच्चे के साथ जब देखें तो अगर मैंने कुछ मान लिया है बच्चे के लिए कि बच्चा सबसे पहले हम क्यों ऐसा सोचते हैं कि बच्चा टाइम से नहीं आया तो कुछ गड़वड हो गया या उसकी गलती है हो सकता है कभी कभी हम आफिस में काम कर रहे होते हैं बच्चा फोन करके बोलेगा कि आप कब घर आ रहे हो हमने कोई टाइम बताया लेकिन हम उस टाइम क्युक्त पहुंच पाएं रहे होता ही होगा कभी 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 न काम जादा हो गया कुछ हो गया तो हम बचे को इंफॉर्म नहीं करते हुए भी हम तेर में गर पहुंच देविप सि strangely कि थे यह तो मैं डेली करते हूं राइट तो देखेंगे के हम भी चाहते ना चाहते हुए भी ऐसे कर देते हैं कभी-कभी तो बच्चे के साथ भी ऐसा हो सकता है वहाँ से शुरुआत करें कि पढ़ रही है काम कर रही है ठीक है हम पहले तो आश्वस्ति के साथ पेश आये न, मिश्वास का भाव रखें, फिर उसके साथ स्टार्ट करें, तो देखेगा कि जब हमारा भाव सही होता है तो हम अपने कंसर्न को भी अच्छी तरह रख पाते हैं कि हमें फिक्र हो जाती है, चिंता हो जाती है, टाइम से नहीं आते हैं, तो थोड़ा एक फोन कर देना, तो ठीक रहेगा, या इस टाइब का. जी दिदी, दोनों ही केसेज में, I think I got काफी क्लारिटी. नमस्ते. तो आज दिन भर में भी हम ये कोशिश करेंगे, कि अब तक के जो पूरे स्टेप्स हुए है, अगर हम स्टेप सिक्स को भी देखें, तो वो अब तक के हुए स्टेप्स का ही एक तरह से एसिमिलेशन है, सब को एक साथ रखके देख रहे हैं, तो इस पर हम ध्यान देंगे, ग हम और शेरिंग हैं, वो ले लेते हैं, कल हम फिर स्टेप सेवन पर आएंगे, जैसा कि अभी वो दीदी वो पूल रही थी, कि ये वैदर के कारण, जो एक थोड़ा सा ऐसे प्रॉब्लम होती है, कि हम कुछ भी नॉर्मली नहीं रह पाते हैं, तो सेम मेरे साथ भी था, तो आपके आंसर से मेरा भी प्रॉब्लम सॉल हो गई, दूसरा है कि जैसे मैं कहीं घर से बाहर जाती हूं, और फिर घर पे आई, तो जैसे कुछ भी चीजें प्रॉपर नहीं होती हैं, तो उसमें मैं इतना हाइपर हो जाती थी पहले, अब कुछ दिनों से ऐसा है कि मैं आई अंदर, फिर मैंने देखा, तो थोड़ा सा अपने आप में उसको रिलेक्स एक लंबी सी ब्रीत लेके, फिर मैं सोचती हूं कि नहीं ऐसा थोड़ा बहुत तो चलता है, यह नहीं टाइम पे कर पाए, पर लेकिन फिर भी अंदर से जो भाव, वो तो फेस एक्स्प्रेशन आही जाते हैं, तो जिससे मेरी परसनल लाइफ बहुत डिस्टर होती है, मैं बहुत कोशिस करती हूं कि अपने आप में नॉर्मल रहूं, नॉर्मल रहूं, पर इविन पहले से जब से मैंने यूएच भी ज्वाइन किया है, तो मुझे शिक्स मन्त हो चुका है, तो फिर मे जो जीवन सहली है, उसमें काफी चेंजिस आये हैं, जैसे कि मेरे को क्या होता था अभी इसमें एक दीदी बोल रही थी, कि सिरदर्द का होना, तो मुझे जैसे माइग्रेन इशू है, माइग्रेन प्रोबलम तो मुझे क्या होता था, वीकली ही एक टैबलिट लेनी पड़ तो उसके कारण ही बस होता है, बाकी ऐसे जैसे बहुत सोचना या ऐसे टैंसन के कारण, वो मेरा बहुत एक हद तक प्रोबलम मेरी यह सौल बुरी है, तो इसके लिए, हाँ, मैं ठैंक्स आभारी हूँ बहुत कि मुझे बहुत अच्छा यह प्लेट फॉम मिला कि अपने ही जो एक ऐसे प्रोबलम रहती ना कि हम कहीं पे भी हमें इनका आंसर नहीं मिलता है, लोग कहते हैं कि कहीं इधर जाओ या कुछ करो और यह अरे आप कैसे ग्रह चल रहे होंगे, कुछ भी होगा, तो मैं इसमें तो मैं इसमें प्लीब नी गरती थी, पर मुझे जैसे यह हैं, हम क्यों ऐसा सोचते हैं, सामने वाले को यह पता ही नहीं है, बट फिर भी, जैसे कि कल मेरे साथ यह हुगा, कि मैं आउट आउप डाउन की, जैसे ही मैं घर पे आई, थोड़ा समय का भाव है, तो आगे बात करें, और भी है, जी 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 जी, बहुत अच्छा, देखे हर बात में हमारा ध्यान इस पर जाए कि मेरे अंदर जो चल रहा है भाव विचार वो मेरी जिम्मेदारी है, अभी जैसे आपने कहा मौसम के कारण जो हमारे में प्रॉब्लम होती है, तो मौसम तो अपनी जगा अपने हिसाब से चली रहा है, ना, मैंने उसको क्या अर्थ दिया, मैंने क्या माना, मैंने क्या भाव चलाया, वो मेरी जिम्मेदारी है, उस पर ध्यान दियाएगा तो दिखेगा कि ये तो मैं इसको ठीक कर ही सकती हूं, ना, बहुत बढ़िया है कि आप अभी इसी बैच से स्टार्ट करें हैं और आप ये सब अपने में जो हुमिलिटी से परेशान होना, फिर उसके बाद में कुछ भी नहीं सूजना और किसी की बात भी सुनना भी बरदार्ट नहीं होना, ये मेरी वाइफ के साथ भी होता है, और मैं इस बात पर पूरा रख नहीं पाता हूं, और विकोज आप एक डॉक्टर भी हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम मेरी वाइफ को तब से हुई है, जब से उनका यूट्रस रिमूव हुआ है, उसके पहले ये ही हुमिलिटी थी, तब उनको ये प्रॉब्लम नहीं होती थी, तो क्या ये केवल भाव और विचार की बात हैं, या शरीर जट भी कुछ है, बींग डॉक्टर आपसे पूछना चाला है, देखे, शरीर में एक व्यवस्ता है, है ना, शरीर एक व्यवस्तिक एकाई है, व्यवस्ता के ढंक से चीजें चलती हैं, अब कुछ ऐसा ओपरेशन हुआ, जिससे के हमारे अंदर जो हार्मोन्स हैं, उनकी स्थिति कुछ अलग, कुछ चेंज हो उसके तहट कुछ हुआ शरीर में, है ना, जैसे के हमने सुना होगा, मेनोपॉस बोलते हैं, जब जैसे जैसे एज बढ़ती है, तो हार्मोन्स की लेवल धीरे-धीरे घटती है, वही चीज़ जब धीरे-धीरे-धीरे होती है, तो हमें एकदम से इतना जल्दी नहीं, उसक हम प्रभावित इतना नहीं होते है नहीं बट धीरे धीरे वह होता है जिसको हम महनों पॉज़ के टाइम बुलते हा्ट फ्लशष करें गर्मी अपने को तो वह त्रोसेस धीरे धीरे होता ही है जब Bringing धीरे घटते जाते हैं वह अब 15 का इन पर्टिक्लर हामों का जो रिप्रड़क्शन से रिलेटेड हैं क्योंकि उनकी जरुवत नहीं रही एक एज के बाद अब उसी को हमने बहुत जल्दी से कर दिया एक सजरी में की दिन में तो वही प्रोसेस को एकदम से किया तो होगा थोड़ा शरीर में अवेवस्ता रही है तो हम अगर मतलब अपने आपको शरीर से अलग देखते हैं तो हम जिम्मेदारी लेकर कुछ उसके लिए कर सकते हैं थोड़ी देर पंके में बैठ गए या पंके के हवा के नीचे बैठ गए या कई लोग बहुत गर्मी होती है नहाल यह इस टाइब का हम कुछ करें तो हमने अपने अंदर अपने अंदर ध्यान जाएगा तो वो चीजें सहज होती जाएंगी बट इस पर हम आगे बात कर सकते हैं समय भी हो गया है ठीक है बिल्कुल अपने जो इंडिकेशन किया है इसको ध्यान गया है दोनों ही लेवल पर इसको समझने की जरूत है और अगर कुछ होगा दिए आपसे अलग से बात कर लोंगे जरूर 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 इसे हम और क्या एड़ कर सकते हैं कुछ सजेशन आपने दिये वो तो हम अलरड कर रहे हैं लेकिन मेडिसन फॉम या और किसी तरह से रही क्या कर सकते हैं उसके लिए मैं आपसे बात कर लो मती थी बहुत बहुत धन्यवाती थी वैसे मैं आपको अभी बोल दूँ कि मेडिसन ना ही लें तो बेटर है क्योंकि वो हामोन फिर से डालने की बात होगी हामोन रिप्लेस्मेंट वो उसमें ना जाएं बट इसको हम अलग से बात करें आज के लिए इतना ही है हम इस पर अपना काम जारी रखेंगे अपने अंदर अर्थ दे रहे हैं कैसे दे रहे हैं क्या अर्थ दे प्रतिक्रिया के साथ पेश आ रहे हैं। प्रभावित हो रहे हैं बाहर की स्तिती से परिस्तिती से या नहीं हो रहे हैं। इस सब पर हमारा ध्यान जारी रहे। कल फिर मिलेंगे।